तो आज हैं हमारी थाइड क्लास जिसमें आपके 100 MCQs रहेंगे कम्यूटी हेल्फ हरसिंग के तो जो भी लोग क्लास में नहें हैं प्लीज क्लास को जॉइन करें और अपने फ्रेंड्स के साथ इस क्लास को जरूर सेयर करें जिससे आपके अपकमिंग एग्जाम में आपके लि Body Mass Index पूरा क्लियर कर दिया गया है जिनको ज़िदी डाउट हो दूसरे Rights of Child जो आपके एग्जाम में आते हैं तो आप चाहे होने तो जाके उनको वहाँ पर देख सकते हैं तो यहां पर आज की क्लास साइड में जो हमारे क्वेश्चन है वो आपके नॉर्सेट एग्जाम के का एग्जाम है OSSC का एग्जाम I think October में है जो डेट है सितंबर और October की आप लोगे को चेक कर लेना तो आज की क्लास है जो हमारी थार्ड क्लास और जो भी लोग MSNORSET के पेपर्स लेना चाहते हैं अपर UPCHO के पेपर्स लेना चाहते हैं डारेक्ट आप मेरे WhatsApp पर के पर्स को ले सकते हैं तो फस्ट क्वेस्टन हैं आपर आज की क्लास का MR Vaccination Campaign is for which age group? मीजल्स एंड रूबैला क्या है? मीजल्स एंड रूबैला कैम्पेन लगाया गया था तो एक किस एज ग्रूप के लिए लाया गया था? MR वैक्सिनेशन कैम्पेन option वे 9 मन्त है between 16 to 18 मन्त between 9 मन्त हैं less than 15 years between 6 मन्त तो एटीन मन्त है तो जो MR वैक्सिन के लिए MR वैक्सिन के लिए जो कैम्पेन लगाया गया था मीजल्स एंड रूबैला के लिए इसके लिए मीजल्स एंड रूबैला के लिए कैम्पेन लगाया गया था तो यह किस एज ग्रूप के लिए लगाया गया था तो यह लगाया गया था एज कितनी हो बिट्वीन नाइन मंथ से लेके बच्चे की एज 15 साल तक तो जब हम MMR वैक्सीन ही देते हैं तो जब बच्चे की एज कितनी हो जाने चाहिए नाइन मंथ कंप्लीट हो जाने चाहिए लेकिन जो MMR वैक्सीनेशन केमपैन है क्या है MMR वैक्सीनेशन केमपैन है इसमें जो एज रखी गई थी वो थी 9 महीने से लेके 15 साल तक जिसमें जो भी बच्चे अल्रेड़ी MMR वैक्सीन लगवा चुके हैं उनके लिए केमपैन है जो लगाया गया था तो यहाँ पर आपको MR vaccination का जो campaign है एक्जाम में आता है तो यहाँ पर याद रखना है age 9 महीने से लेके इतनी 9 मन्थ लेकिन 15 साल से कम 9 महीने complete हो जाने चाहिए लेकिन 15 साल से कम age है जो रहनी चाहिए और जो यहाँ पर national MR vaccine का campaign है I think first time 2017 के आसपास लगया गया था लेकिन आप इसको फिर भी एक बार चेक कर लेना कि जो MR vaccine है जो age है तो मुझे confirm है कि 9 महीने complete होना चाहिए लेकिन 15 साल से कम होना चाहिए age next यहाँ पर the quantity of hormone released by progesterocyte per day is a question मैंने आपको कल भी पढ़ाया था जो hormonal IUCD device थी उसमें तो जो quantity होती है hormone की progesterone hormone release करती है progesterocyte तो progesterocyte जो per day कितना hormone release करेगी 25 मुझी 45 मुझी 65 मुझी यह फिर 85 मुझी जो progesterocyte होती है progesterocyte release करती है 65 मुझी hormone कितना 65 मुझी hormone है रही है आपको device की image याद रखनी है exam में आ सकती है commonly इसमें जो total progesterone होता है होता है 35 8 mg कितना 38 mg 38 mg लेकिन अधी पड़े इसके release करने की बात करें तो पड़े 65 मुझी hormone है जो release करेगा और इसका जो mode of action होगा progesterocyte का है क्या करेगा जो ठिक प्लक बनाएगा किसका mucus का cervical os के यहाँ पर जिससे जो sperm है वो penetrate ना कर पाएगा जब प्लक बन जाएगा cervical os close की जाएगी mucus से ठिक mucus plug से तो जो sperm है वो क्या होंगे वो penetrate ही नहीं हो पाएगे अंदर ही नहीं पहुँच पाएगे तो इसका man काम क्या है mucus को ठिक करना जिससे cervical os को close किया जा सके पाएगे कितना release करेगी 65 mg और total कितना होता है इसमें 38 mg next है यहाँ पर which of the following is true regarding RU486 RU486 को लेके सही point क्या है it prevents from fertilization, has affinity for estrogen receptors, single dose of 10 mg prevents pregnancy in 90% cases या फिर cause delayed menstruation RU486 इसका दूसरा नाम क्या है Mifeproston अब आपको इनको RU486 पता नहीं है तो मैं बता दूसरा नाम है Mifeproston और यह abortion के लिए use की जाने वाली medicine है और यह क्या करेगी इसके बारे में लेके जो सही point है वो क्या है वो cause the delayed menstruation क्या होगा cause the delayed menstruation RU486 और Mifeproston it is a medication typically used in combination with mesoprostol to bring about an abortion during the pregnancy यदि आप pregnant हो गए हैं तो mesoprostol के साथ में Mifeproston 486 को है जो दिया जाएगा और इसका combination 97% है जो effective होगा तो अब बात आती है Mifeproston की तो यह vitalization से prevent करने का काम नहीं करेगी और यह क्या है प्रोजिस्ट्रों रिसेप्टर के प्रति क्या है affiliate है यहां पर यह जो endometrium है यहां पर प्रोजिस्ट्रों को ब्लॉक करने का काम करेगी implantation को जो decidue में setting होई है slugging हुए है तो उसको implant होने से prevent करेगी single dose इसका कितना होता है 10 mg prevent the pregnancy यदि RU486 को लिया जाए तो यह 10 mg तो pregnancy को prevent करेगी 99.1% case में लेकिन है manly जो RU486 medicine है किसके लिए use की जाती abortion के लिए और यह first trimester की जो pregnancy होती है उसी को reward करने में use किया जाएगा next one है यापर vitamin A in vegetable source is called vitamin A को vegetable source क्या कहा जाएगा retinol carotin pentothonic acid या फिर calcium ferrol vitamin ADEK सभी क्या है fat soluble vitamin है लेकिन vitamin A का vegetable source क्या कहलाएगा carotin क्या होगा carotin और यदि animal source पूँचे याद रखें आप यदि vegetable source पूँचा है तो carotin क्या है carotin यदि animal source जो लोग मास मच्छी खाते हैं उसके थो आपको vitamin मिलेगा तो वह गा retinol दोनों याद रखना है carotin है vegetable जो vegetarian लोग है उनको मिलेगा vitamin A का टाइप और जो retinol है जो लोग animal food खाते हैं उनके लिए जो मिलेगा वो होगा retinol कि नेक्स्ट यहाँ पर विच एंटी बॉड़ी इस एठायर कॉंसेंट्रेशन रेट कोलस्ट्रम तो कोलस्ट्रम में सबसे जादा high concentration antibody कौन सी है IgG IgM IgA फिर IgE आज के लिए आपको question है कि कौन सा immunoglobulin है जो कि किसमें रहेगा human milk में और कोलस्ट्रम में रहेगा तो यहाँ पर higher concentration है जो कोलस्ट्रम में कौन सा है तो कोलस्ट्रम की बात करें तो सबसे जादा higher concentration में होगा IgG कौन सा IgG next है यहाँ पर milk secretion in breast of mother is influenced by mothers तो यहाँ पर जो माँ आपने बच्चे को breastfeed करवाती है lactating mother है तो जो milk का secretion हो रहा है breast में तो यह mother के किसीज पर influence करेगा यह फिर depend करेगा nutritional status state physiological state hormonal state यह फिर all of the above milk का secretion जो breast से हो रहा है cholesterol निकल रहा है तो यह depend करेगा मां के nutritional status पर मां यह कुपोसित हैं तो breast से milk निकलना है जो ना के बराबर होगा physiological state का मतलब मां की condition कैसी है hormonal state का मतलब कितना oxytocin कितना prolactin hormone है जो release किये जा रहा है इस पर भी तो आपका जो answer होगा वो क्या आएगा option number D all of the above क्या होगा all of the above next one is let down reflex is responsible for the let down reflex किसके लिए responsible होंगे milk secretion के लिए milk ejection के लिए milk absorption के लिए milk digestion के लिए let down reflex है क्या है head down reflex है किसके लिए responsible है तो यह होगा milk ejection के लिए, let down reflex और milk ejecting reflex वो क्या है यहाँ पर, वो होगा oxytocin के थो, production किस के थो होगा, prolactin के थो, next यहाँ पर, bytot spot is the characteristics, features of whist efficiency, bytot spot, यह कौन से vitamin की या फिर mineral की कमिंग के कारण होगे, calcium की, vitamin D की, vitamin A की, यह फिर vitamin C की, bytot spot देखने को मिलेंगे, आपको vitamin A की कमी के कारण इस तरीके से, हाँ पर, जो आँख आपको देख रही है, जो spotting देखने को मिल रही है, keratin, जो की human की, जो conjunctive है, वहाँ पर keratin क्या होना है, start हो जाएगा, जो हाँ पर keratin का जो formulation है, फिर build up है, जो होना, start हो जाएगा, तो यह क्या कहला है, bytot spot, जो की यहाँ पर oval हो सकता है, triangular हो सकता है, regular in shape में, जो हो सकता है, जो image आप देख रहे हैं, यहाँ पर spot आप देख रहे हैं, नीचे की तरफ आपको देख रहे हैं, तो जो bytot spot है, इस जो की है, तो oval shape में हो सकता है, triangular shape में हो सकता है, या फिर किसी भी shape में हो सकता है, जो की shine है, बिटा में एकी कमी का, जिससे cornea है, जो कैसी रहेगी, dry रहेगी, dryness देखने को मिलेगी, और एक और question आपको exam में आता है, आखों को लेके, कि जब आखों की cleaning की जाती है, आइस cleaning क पूंची जाए, तो inner to outer canthus, next यहाँ पर, alma ata conference on health was held in, alma ata conference जो कब हुई थी, 12 सेतंबर 1978 को, 14 सेतंबर 1978 को, 14 सेतंबर 1978 को, 14 सेतंबर 1978 को या फिन अनब्दी अबब, तो जो alma ata conference हुई थी, 12 सेतंबर 1978 को, कहाँ पर हुई थी है, तो जो primary health care के लिए, इस conference में जो primary health care है, PSC है, इसको भी decide किया गया था, 12 सेतंबर 1978 को, पहले कजाकिस्तान था, Soviet Socialist Republic का, जो यहाँ पर country है कजाकिस्तान, वहाँ पर इसकी क्या हुई थी, बैठक हुई थी, रिसी में health for all है, जो इसी बैठक के थो है, जो health for all 1978 में दिया गया था, next one है आपर, which of the following is not a content of drug kit ay provided at sub-center, तो sub-center में kit ay और kit भी provide करवाई जाती है, तो कौन सा content है जो sub-center में kit ay provide करवाई जाती है, वो उसका नहीं है, oral rehydration salt, tablet paracetamol, OPCM, tablet cotrimaxol and last one is the vitamin D, तो kit A और kit B दोनों कहाँ पर provide की जाती है, sub-center में, अब sub-center में जो kit होती है, kit A, उसमें जो नहीं होगा बहोगा tablet paracetamol, क्योंकि जो tablet paracetamol है, sub-center की kit B में रहेंगी, आपने यह पढ़ा है कि kit A, kit B, sub-center में जो kit मिलेंगी, kit A मिलेगी, kit B मिलेगी, इनका content मैंने आपको बोल ला था, आपको इनका content याद रखना है, तो kit A में जो सामान नहीं है, वो क्या होगा, वो होगा tablet paracetamol, kit A में होगा ORS, iron folic acid की small and large tablet, vitamin A solution और quaterimaxol, लेकिन हैं पर जो नहीं होगा, वो क्या होगा, tablet paracetamol, next one है यहाँ पर, which of the following contribute to growth monitoring of under 5 children, तो इन में से क्या है, जो 5 साल से कम एज की बच्चे, under 5 इस चिल्रन का मतलब है, जिनकी उमर 5 साल नहीं हुई है, उससे कम एज के बच्चे, क्या चीज़ें उनकी health पर affect करेंगी, growth पर कैसे monitoring करेंगे, अपगार score से weight monitor करके, road to health chart से, एफर health education से, तो जिन बच्चों की एज 5 साल से कम है, जिनकी जिनके 5 साल से कम है, यदि at the time of birth की बात करें, कि बच्चा healthy deliver हुआ है, नहीं, तो वह हम अपगार score से करेंगे, लेकिन हैं पर under 5 year है children, तो हम कैसे करेंगे, बच्चे को road to health chart, उसमें आपको बच्चे की height और weight है, जो किस तरीके से normally grow हो रहा है, नहीं वो चीज़ यहां पर आ जाएगी, तो वो क्या होगा road to health chart, नेक्स्ट बने हैं आपर, weight of the non-pregnant uterus is about, तो non-pregnant state में uterus का बजन कितना होता है, pregnancy में तो 1000 gram तक सला जाता है, लेकिन जब non-pregnant state होती है, तो uterus का weight कितना होगा, 30 से 40 gram, 60 से 80 gram, 80 से 100 gram, या फिर 1 kilogram, तो normal non-pregnancy में uterus का बजन होता है, कितना, normally होता है, 60 से 80 gram, कितना, 60 से 80 gram, नेक्स्ट बने हैं आपर, removal of an entire lung is known as a question exam में आता है, कि यदी पूरे lungs को ही हमने surgery के थरो remove कर दिया, क्या term है जो use किया जाएगा, biolabectomy, pneumonectomy, lobectomy या फिर प्यूरotomy, तो कौन सा term है जो use किया जाएगा, जिसमें पूरे lungs को क्या है, पूरे entire lungs को ही remove कर दिया जाएगा, तो वो कहलाएगा pneumonectomy, क्या होगा, pneumonectomy और pneumonectomy, surgical procedure है, जिसमें lungs के किसी एक lobe को, या फिर पूरे lung को है, जो remove कर दिया जाएगा, यदि एक lobe को remove किया जाता है, तो वो होगा pneumonectomy, लेकिन यदि lung के ज़्यादा part को, segment को remove करेंगे, तो होगा pneumonectomy, लेकिन पूरे entire lung की बात हो रही है, तो क्या कहलाएगा pneumonectomy, next one है, आप पर the new net is cleaned in the diversion of, तो new natal baby हुआ है, after the delivery, every new one baby को हम clean करते हैं, dry करते हैं, तो baby की जब हम cleaning करते हैं, किस बे में करेंगे, side by side, back to front, cephalo cordal, या फिर न अनवदी अबब, जब हम baby की जो cleaning करते हैं, तो किस manner में करेंगे, बच्चे को पहले side से पहुँचेंगे, clean करेंगे, back से पहले पीछे clean करेंगे, फिर आगे या फिर head to toe, cephalo का मतलब head to toe, तो जो यहां पर हम cleaning करेंगे होगी, head to toe, कौन सी? head to toe cleaning और cephalo cordal cleaning है, जो करेंगे, next one है आपर, fertilization takes place है, तो fertilization कहां पर होता है, interrestrial space में, infantibulum में, एंपूला में या फिर ननवदीज में, तो fertilization कहां पर होता है, fallopian tube के एंपूला पार्ट में, कहां पर, fallopian tube के एंपूला पार, after the measurement of oral temperature, the thermometer must be cleaned from, तो यदि आपने oral temperature check किया, thermometer से, तो oral temperature check करने के बाद, आप thermometer को किस तरीके से clean करेंगे, front से, front to back से, from steam to bulb, और thermometer, एंपन अनवदी अबब, यदि आपने thermometer, oral temperature check किया है, तो आपके सरीके से clean करेंगे, from steam to bulb, कहां से, steam से bulb की तरफ, यहाँ पर जो आपको एक image दिख रही है, exam में आई, इसलिए यहाँ पैड की हुई है, लेकिन यदि आपको पूझा जाता है, कि oral में बात हो रही है, तो किस तरीके से clean करना है, steam to bulb, temperature लेने के बाद, thermometer कहते हैं, तो आपको किस तरीके से clean करना है, steam to bulb side, कहां से, steam to bulb side, और एक और image दिख रही है, नॉर्सवेट 2022 में आई थी, तो यह हैं हाँ पर, कौन सा thermometer है, यह भी एक thermometer का type है, यह है, one time use करने वाला thermometer, then after आपको इसके लिए throw कर देना है, next हैं हाँ पर, Indian Mental Health Act has been passed in the year, तो Indian Mental Health Act है, जो कब pass हुआ था, एक question भी exam में आता है, तो Indian Mental Health Act पास हुआ था 1987 में, कब 1987 में, next है यहाँ पर, what is the normal position of uterus, तो uterus की normal position क्या है, anti-vited, anti-flexed, both anti-vited and anti-flexed, तो यहाँ पर जो आपके लिए question लाए गए हैं, आपके नौर्साइट के अलावा जो लोग CAC, जो का exam भी दे रहा हैं, उनके लिए भी helpful रहने वाले हैं, तो यहाँ पर जो normal position होते हैं, uterus की वो होती है, anti-vited and anti-flexed, कैसी होगी, anti-vited and anti-flexed, next है यहाँ पर question आपका, most important question, which of the following hemoglobin value denotes anemia in a pregnant woman, तो कौन सी value represent करेगे की pregnancy में, जो lady है pregnant woman है, उसको क्या होगा है, anemia होगा, अतला में हैं आपर हिंदी में कहें, तो खून की कमी होगा है उसके लिए, तो कौन सा term है, कितनी value है, यह चीज़ represent करेगी, hemoglobin 11%, Hb 12%, Hb 9%, यह फिर Hb 13%, तो pregnancy में hemoglobin का जो level है, जब 9% से भी कम हो जाए, तब lady किसमें consider की जाएगी, एनीमिया में, इसमें एनीमिया में, नॉर्मल वैल्यू होती है, वोती है 12 gram per dl, लेकिन according to WHO के, normally आप यदि बात करते हैं, तो यदि below 11 जा रहा है, तब आपको क्या कहा जाएगा एनीमिया, लेकिन pregnancy में जब यहीं hemoglobin level, 9 to 10.9 gram per dl चला जाता है, means below 9 जाता है, तो यह क्या है आपका, यह हो जाएगा एनीमिया, फिर mild moderate severe category आती है, एक्जाम में एक question बहुत बार आता है, यदि mild एनीमिया है, बिलो 9 जाता है, moderate है तो 7 to 9 तक रहेगी range, CBR है तो 4 to 7 तक है range रहेगी, next बन है आपर, what is the duration of pregnancy in human being, human being में pregnancy कितने टर्फ तक के लिए रहेगी, 10 lunar month तक और 10 lunar month, 9 calendar month plus 7 days, 40 weeks यह फिर all of the above, जब हम LMP calculate करते हैं, तो कैसे करते हैं, जिसमें 9, जो 1st day of last menstrual period हम यूज करेंगे, 9 month plus 7 days add करते हैं, 10 lunar month add हो जाते हैं, जी हम 28-28 दिन का month count करेंगे, तो वो यहां पर 10 lunar month हो जाएगी, और weeks में करें तो 40 weeks, तो यह क्या हो जाएगा, all of the above, cancer होगा D, all of the above, next one है आपर, vitamin A supplementation is given to children from the age of 1-6 year for every, जिन बच्चों की यह एक साल से 6 साल तक हो जाती है, तो उनको vitamin A supplement दिया जाता है, तो कब दिया जाता है, every 3 month में, every 6 month में, yearly या फिर every 8 month में, जिन बच्चों की यह एक से 6 साल तक हो जाती है, तो उनको vitamin A supplement दिया जाता है, every 6 month में कब every 6 month में vitamin A का dose है जो दिया जाता है कितना दिया जाता है एभी exam में आता है तो यदि बच्चे की एज 12 महीने से 69 मन्त तक 59 मन्त तक हम कहें यदि 6 year तक कहें तो 2,00,000 यूनिट और यदि यहां पर 1 साल से कम है तो 6 महीने से 11 महीने तक है तो 1,00,000 नेक्स्ट है यहां पर breast is the modification of which gland तो breast है एक इस gland का modification है, changeable form है से BACS gland का बर्थोलिन gland का, sweat gland का यह फिर endocrine gland का तो जो breast है किसका modification है, कौनशी ग्रंथी का modification है, तो यह sweat gland का किसका sweat gland जिसको यहां पर breast को क्या कहा जाता है memory gland जो कि milk production में बेबी के लिए, जो milk production है, यह help करेगा, वो क्या है, memory gland और breast next one है, आपर contraction stress test इसकी image आपको exam में आती है तो contraction stress test के लिए क्या कहा जाता है, oxytosin challenge test, stress test both and be of none of the above तो आपने non stress test पढ़ा stress test पढ़ा है, तो यहां पर contraction stress test, जो NST exam में आपको आता है, image दी हुई रहती है, जो pregnant lady होती है, पेट में एक, बेल्ट बांदे रहेगी, तो वो क्या है, वो है यहां पर contraction stress test, इसको हम क्या कहते हैं, oxytosin challenge test, जो pregnancy में fetus किस तरीके से आपकी जो contraction आ रहा है, उट्रा contraction आ रहा है, उसमें किस तरीके से वो cope कर पा रहा है, वो चीज़ यहां पर check की जाएंगे, next है यहां पर the process of development of a matured ovum is called, तो mature ovum, जो mature egg है, उसका पूरी process होना development की क्या कहलाएगा, ovulation euphoria, oogenesis या फिर oocyte, तो क्या term है जो use किया जाएगा, जो term use होगा, वो क्या कहलाएगा, ovulation next one है आपर which of the following stage of labor is called the observational stage देखिए, labor की 4 stage होती है, 1st, 2nd, 3rd, 4 1st stage कहलाती है, cervical dilatation stage, 2nd stage कहलाती है, baby expulsion stage 3rd stage होती है, placental expulsion stage, 3rd stage में placenta बाहर आएगा, 4th stage होती है, observatory stage तो यहाँ पर, आपका जो question है कि observatory stage कौन सी है, तो वो 4th stage of labor next है यहाँ पर perperium starts with, तो perperium period कभी start होता है expulsion of the fetus से expulsion of the placenta से initiation of breastfeeding से या फिर onset of labor से जो perperium start होता है यह होता है, जब placenta एक का expulsion हो जाता है, और normal perperium period का जो duration होता है बोता है, 6 week या फिर 42 days, कितना? 6 week या फिर 42 days next one is the hormone that is injected to pregnant woman at the time of delivery तो delivery के time पर कौन सा hormone inject किया जाता है? progesterone, oxytocin, prednisolone या फिर none of the above जो hormone inject किया जाता है at the time of contraction delivery के time पर जो uterine contraction आदे उनको और जादे इंप्रूब करने के लिए जो hormone हम देते हैं वो कौन सा होता है? oxytocin hormone oxytocin hormone pregnancy के इंप्राइन contractions के अलावा जब जो bleeding होती है PPH होता है उसको control करने के लिए भी यूज किया जाता है next यहाँ पर plotting of partographs should started तो partograph में एक graphical representation आता है तो partograph हमें कभी start करना है active phase of first stage of labour latent phase of first stage of labour second stage of labour epithid stage of labour में तो partograph हमें कभी use करना है तो partograph start करना है हमें कभ active phase of first stage of labour अगर जब सर्विक्स चार सेंटीमीटर या फिर उससे ज़्यादा डाइलेट हो जाए तब हमें क्या करना है पार्टोग्राफ स्टार्ट करना है पार्टोग्राफ के कंपोनेंट्स आते हैं तो वह सर्वाई का डाइलेटेशन इसमें पार्टोग्राफ का आपको एमेज आ सकती है एक्जाम में पूछा जा सकता है कि यह क्या है क्या क्या है क्या है कितने डाइलेटेशन हो चुका है वह सर्विक्स का किस तरीक यह क los अहना रहे हैं कोन सी मेडिकेशन दी हुई दी गई है पैनलीद दी आ गया गया है पात्षिद Gradeion दी गये की ओकσι्टोषन दी आ गया है marked स्वेंगी एक्जिदोरीटेशन पर जो पाइटोग्राफ का फॉर्मेट आपको एक्जाम में आ सकता है तो यहाँ पर नेम होगा ग्रेविड है कितने वार प्रेजेंट है कितनी प्रेज्डेंसी हुई है हॉस्पिटल का नंबर आप कितने टाइम से एड्मिट है इसा भी चीज़ें यहाँ पर लिखी जाएं अब यहाँ पर रिमोट स्टेज कौनसी कहलाएगी पर पीरियम पीरियद है जो रिमोट स्टेज क्या है विदेन 24 आवर आफ्टर दे चाइल्ड बर्थ अरली अप्टू 7 डेज अप्टू 6 वीक या फिन अनर्दी अबब तो पर पीरियम डिलेबरी होने के बाद जब प्ले डेज क्या कहलाएगी रिमोट स्टेज जिस में पूरा जो की फॉस्ट यlolर लेवर दिलेबरी होने के बात से लेके टा-वर होंगे वो कहला है कि immediate per period दूसरा होता है early per period जो कि first week postpartum का जो first week है उसमें आएगा फिर आता है यहां पर remote per period जिसमें कब कर टाइम लिया जाएगा up to six week तक next one है यहां पर the failure of uterus to its normal sizes तो यदि uterus अपनी normal size में बापिस प्रिवर्ट नहीं हो पाई तो हम क्या कहेंगे involution, sub involution, retraction या फिर all of the आप तो कौन सा term है जो use किया जाएगा त्यदि uterus अपनी normal वापिस size में non pregnant stage में reward वैक नहीं हो पाई तो यह कहलाएगा sub involution क्या कहलाएगा sub involution sub involution का जो main cause होता है वो होता है यहाँ पर या तो placenta previa हो सकता है या फिर placenta previa नहीं यहाँ पर जो first common cause होता है uterus का जब बापिस अपनी condition वैक नहीं हो पाती है वो होगी manly pph के कारण हो सकता है या फिर uterine a tonicity के कारण हो सकता है next one है आपर strongest stimulation for lactation is by so strongest stimulation होगा lactation का किस के थो met chloropramide के थो suckling के थो pph के थो या पर bromocryptine के थो medication इनके नाम exam में आते हैं इनका लेना देना lactation से ही है तो यहाँ पर strong stimulation का होगा lactation का breast feeding के लिए तो वो होगा जब baby suck करेगा किस इज़ पेंड करेगा suck करने पर baby के यहाँ पर physiology आती है lactation की तो है यहाँ पर lactation का stimulation जो strong stimulation है वो क्या होगा suck करना baby का suckling अब यहाँ पर physiology होती है lactation की तो इसमें 5 stage होती है lactation का मतला में मिल्क का बनना किस तरीके से बनेगा फिर्स्ट होती है मैमोजैनेसिस मैमोजैनेसिस that means development of breast to a functional state breast functional state में आने की stage क्या कहलाएगी मैमोजैनेसिस फिर आती है लेक्टोजैनेसिस लेक्टोजैनेसिस में जो breast celluliae है वहाँ पर synthesis or secretion होना मिल्क का जो मिल्के बनना है synthesize होना, secretion होना है तो वो क्या कहलाएगा lactogenesis, galactokinesis kinesis जब bird जुड़ता है that means कुछ काम होने वाला है तो यहाँ पर milk eject होगा जब baby सक करेगा तो milk eject होगा अब lactation की process को maintain भी किया जाएगा तो यह कहलाएगा lactopoisis involution का मतलब होगा post lactation जब baby breastfeed करना stock कर देता है तो क्या होगा जो breast की size है वो भी अपनी normal stage में आ जाती है तो यहाँ पर एक क्या कहलाएगा involution of breast next one है आपर a case of 28 week pregnancy with pen and bleeding diagnosis ज़िए 28 week की pregnancy है pen हो रहा है bleeding हो रही है तो यह क्या है premature labor है threatened abortion है placenta previa है फिर accidental hemorrhage है तो यहाँ पर जुतने भी option दिये हुए premature labor में before 36 week के जब delivery होने वाली होती है labor pen आएगे वो होगा premature labor threatened abortion है फिर missed abortion हम इसको कहे सकते हैं तो यह before 20 week के ही होगा placenta previa में क्या होगा bleeding होगी लेकिन pen नहीं होगा अब यह क्या है accidental hemorrhage है क्या है accidental hemorrhage है placenta previa में bright red vaginal breeding होगी लेकिन without pen के इसमें किसी भी तरीके का pen नहीं होगा और second half of pregnancy में होने के chances जादा रहेंगे next one है आपर after delivery the dose of tablet calcium carbonate with vitamin D3 is delivery के बाद calcium carbonate और vitamin B3 की tablet का dose दिया जाता है तो यह कितना दिया जाता है one tablet a day for six month two tablets a day for six month two tablets a day for nine month every three tablets a day for six month तो tablet दी जाती है calcium की और vitamin D3 की तो यह दी जाती है six month के लिए तो यह कितनी दी जाती है तो per day two tablets कितनी two tablets यहाँ पर ostefit नाम की है लेकिन आपका जो chemical composition आपको वो याद रख रहा है calcium carbonate brand name अलग लगनान से भी मिल जाती है market में vitamin D3 की जो tablet दी जाती है वो दी जाती है दो tablet daily दो tablet ले रहा है six month तक next है यहाँ पर oxytocin challenge test is contraindicated in all except तो जो हमने oxytocin stress test पड़ा है वो सभी case में contraindicated है किसी एक को छोड़ कर previous two cesarean section यदि आपके दो बार पहले cesarean section हो चुका है LSCS के throat delivery हुई है तब oxytocin challenge test contraindicated रहेगा history of preterm labor preterm labor की history रहे है तब भी oxytocin challenge test contraindicated होगा फिर आता है breach presentation and placenta previa तो यह सभी case में contraindicated है वतलब ऐसे case में oxytocin challenge test नहीं करना है लेकिन जिसमें कर सकते हैं तो वो breach presentation कौन सा है breach presentation और जब भी जो यहां पर oxytocin challenge test जब भी premature birth के कोई भी sign देख रहे हो आपको placenta previa हो पासा previa हो या फिर cervical incompetence देखने को मिल रही है इसके लिए incircleze करने की ज़रूत पड़ती है या फिर multiple gestation आप बार बार pregnant हुए हो आपकी या फिर आपका पहले cigerian section हुआ हो दो बार से ज़्यादा हो चुका हो तब हमें क्या करना है oxytocin challenge test नहीं करना है बागी यदि grease presentation है तो हम कर सकते हैं यहाँ पर आपका answer होगा grease presentation next one है यहाँ पर which of the following will not be identified at high risk यहाँ पर इनमें से कौन सी pregnancy है जो high risk pregnancy में नहीं आएगी option है G2P1A0L1 38 weeks with previous LSCS तो यह तो high risk pregnancy में होगी क्योंकि 38 weeks की जो pregnancy है और पहले LSCS हो चुका है फिर आता है G1P0A0L0 लेकिन मा को preeclans ही है तो यह भी high risk pregnancy में है फिर आता है G1P0A0L0 यह obstetrical scoring है तो यहाँ पर 38 week की pregnancy है height 156 cm है तो यहाँ पर यह high risk pregnancy में नहीं आएगी क्योंकि height अच्छी है first time gravid है आप और यहाँ पर ना तो कोई आपको high risk pregnancy वाली conditions है तो यहाँ पर आपका answer होगा option number C high risk pregnancy में आती है कि यदि maternal age मा की age 16 साल से कम हो या फिर 35 साल से ज़्यादा होता वे high risk में आएगी या तो कोई chronic disease हो diabetic हो सकती है काईडू बैस्क्लार हो सकती है hypertension हो सकता है thyroid हो सकता है तो यह आजाएंगी high risk में preeclampsia जो की pregnancy induced hypertension जिसको हम कहेंगे वो आ सकता है RH, isoimmunai जेसा ना सकता है still birth का मतलब history रही हो पहले कि बार बार आपका uterus में ही जो गर्भ है उसी में आपके बज्चे की death हो गई हो तो वो भी आएंगी I.U.G.R जो intrauterine growth restricted way भी है वो या तो आपकी पहले 42 week के बार delivery हुई हो सभी किस में आएंगे यह आएंगे आपके high risk pregnancy में next है यहाँ पर new non-hormonal contraceptive pill available in government institution तो अभी recent में जो नई non-hormonal है लेकिन government institute में available करवाई जाने वाली contraceptive pill है तो वो कौन सी है छाया माला डी माला है ना फिर अंत्रा तो यहाँ पर जो अभी recent में non-hormonal है तो वो है यहाँ पर छाया और जो दूसरी है अंत्रा एक्जाम में यह भी आती है DMPA और अंत्रा अंत्रा और DMPA से मी नाम है एबरी थी मंद में injectival contraceptive है जिसमें depo provera methoxy progestron hormone है जो रहेगा हर तीन महीने में intramuscular roots से अपरा armo buttox में इसको लगवाना है नेक्स्ट यहाँ पर what is the number of feeding tube used to feed newborn तो newborn baby में कितने number की feeding tube use की जाएगी french में जो diameter होता है वो french में होता है 6, 8, 9, F, 10 तो newborn baby में जो feeding tube होगी वो कितने number की use की जाएगी 6 number की next है यहाँ पर in how many days umbilical cord falls in normal full term healthy newborn ते जदी healthy newborn है क्या है baby जदी healthy है तो जो umbilical cord है कितने दिनों के अंदर अपने आप fall down हो जाएगी दो से तीन दिन में तीन से पांच दिन में more than seven days more than 14 days एक question और आता है कि ambilical cord में कितनी when's artery होती है तो दो artery one when होती है artery deoxygenated blood को carry करती है when oxygenated blood को carry करती है और यहाँ अदि ambilical cord के यहाँ पर आपको dryness देखने को मिलती है तो आपको क्या लगाना है तो यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं लगाना है और यहाँ पर question है कि ambilical cord अपने आप कितने दिन में गिर जाती है तो तीन से पांच दिन में अपने आप fall down हो जाएगी most important question image आपको exam में आ तो आ सकती है फिर पूचा जा सकता है कि good attachment sign क्या है तो question है आप पर good attachment sign of breastfeeding are all accept good attachment sign का मतलब है आपर कि जब बच्चा breastfeed करता है तो सभी मतलब बच्चा प्रॉपर तरीके से क्या कर पा रहा है breastfeed कर पा रहा है तो सभी good attachment sign है लेकिन किसी एक को छोड़कर option में है आप पर baby's mouth widely open lower lip turn inward baby's chin touch the breast majority of areola is inside baby's mouth अब यहाँ पर आप answer दीजिए गुड़ attachment sign कौन सा है जब बच्चा breastfeed कर रहा है अपनी मा का दूद पी रहा है तो सही attachment sign क्या होंगे first baby अपना मूँ widely open करेगा lower lip है वो outward होगा बाहर की तरफ होगा baby का chin है जो मदर के breast को touch करेगा areola है जो major part है और सबसे जादा है जो areola baby के mouth में होगा अब यहाँ पर आप पताईए कि आपका answer क्या होगा question फूच है accept करके तो आपका answer होगा option number B lower lip turn the inward जबकि यह हमेशा क्या होता है बाहर की तरफ होगा outward होगा यहाँ पर देखिए good attachment sign में baby has a large mouthful of breast chill firmly touching the breast fully rounded cheeks रहेंगे baby जब अपनी feeding finish कर लेगा तो वो अपने यहाँ पी breast को छोड़ देगा और यहाँ पर pen free होगी breast feeding जब आप baby को breast feed कराएंगे तो क्या होगा pen free breast feeding होगी nose है जो बहुत जादा close रहेगी next यहाँ पर below what weight hepatitis B vaccine is not recommended to be given तो यहाँ पर कितना बजन है यदि कितने weight से कम है बच्चे का बजन तम हम उसको hepatitis B vaccine नहीं देंगे तो at the time of birth vaccine दी जाती है Hepatitis B vaccine, BCG vaccine and oral polio vaccine अब यहाँ पर बात की जा रहे हैं कि Hepatitis B vaccine हम कितने बजन के बच्चे को नहीं दे सकते हैं यहाँ पर यदि बच्चे का बजन कितना हो 2 kg से भी कम हो बच्चे का बेट 2 kg से कम होता है तब हम उसको Hepatitis B vaccine नहीं दे सकते हम उस time तक वेट करेंगे कि बच्चे का बजन है जो कितना हो जाए 2 kg क्रॉस कर जाए 2 kg क्रॉस हो जाए तब हम उसको Hepatitis B इंट्रावस्टर रूट से है जो दे सकते हैं लेकिन जब तक हमें Hepatitis B vaccine नहीं देना है जब तक की बच्चे का बजन कितना हो जाए 2 kg से जादा नहीं हो जाए 2 kg से कम के बच्चे को जब बच्चे का वेज 2 kg से कम होगा हम उसको Hepatitis B vaccine नहीं दे सकते नेक्स्ट बन इस आप यहां पर आपको या तो इमेज आ सकती है इस तरीके के question की या फिर आपके लिए डारेक्ट पूछा जा सकता है question है आपर fertilization of two different ovum released in the same cycle is known as दो different ovum लेकिन जो एक ही same menstrual cycle में release हुए है उनका अधी fertilization होगा तो वो क्या कहलाएंगे super fetation, super fecundation, fetus acardiacus या फिर फिर प्रिपरिस केकस तो क्या terminology यूज की जाएगी यदि एक same cycle में दो different ovum release हुए है और उनका fertilization हो जाता है तो वो क्या कहलाएंगे? वो कहलाएंगे super fecundation, क्या कहलाएंगे super fecundation, super fetation, दोनों टर्म अलग अलग है super fecundation का मतलब कि एक same cycle में जो दो ovum release हुए fertilize हो गाए तो वो super fecundation, super fetation का मतलब है fertilization of two ovum in different cycle, दो ovum है जो अलग-अलग menstruation cycle में क्या हुए है intercourse करने के बाद जो यहां पर fertilization हुआ है, दो ovum का जो अलग menstrual cycle में release हुए है उनका वो process कहलाएंगे super fetation, super fetation में देखिए समय से easily clear होगा आपको, माल लीजिए एक ovum है जो, एक ovum यदि आज release हुआ है, आज fertilization हुआ है, तो after जो second 28 days की अधि माल लीजिए normal menstrual cycle है, तो उसमें release होता है, तो यहां पर जो दो बार अलग-अलग, दो बार fertilization होता है, तो वो क्या कहलाएगा, super fetation, क्योंकि यहां पर जो menstrual cycle है, वो अलग-अलग है next one है, आपर cod prolapse is defined as, तो cod prolapse का मतलब क्या है, when the size of cod is short, cod having multiple infection conditions, cod is located outside the vulva, cod is lying inside the vagina, cod prolapse के लिए जो term use किया जाएगा, वो होगा यहां पर, कि जब cod है, जो outside the vulva दिखाई दे, कहां पर outside the vulva, तो यह होगा, cod prolapse, clinical type होते हैं, cod prolapse के, overt cod prolapse, जब cod vagina में रह जाएगी, लेकिन, क्या है, cod lies inside the vagina और outside the vulva, following the rupture of membrane, जो कि most common type है, cod or phunic presentation, जो कि, cod कहां हो जाएगी, slip down हो जाएगी, presenting part से, जो क्या होगा, cod presentation, फिर आता है, occult cod presentation, जिसमें यहां पर क्या है, the cod is placed by the side of the presenting part, and is not felt by the fingers, presenting part में slip हो गई है, लेकिन, internal examination, जब आपने किया, तो उस time पर एफिल नहीं होगी, cod prolapse होता है, तो जो position दी जाती है, पेसेंट के लिए, वो कौन सी position है, जिससे हम यदि cod prolapse हो गई है, तो उसको पेसेंट से क्या कर सकते हैं, cod prolapse के पेसेंट के cod prolapse हो गई है, अधी किसी person की, female की, तो उसको हम trend line work position दे के prevent कर सकते हैं, next and most important question, anterior fontanelle is ossified as, तो anterior fontanelle है, किस age में ossification होगा, मतलब यहां पर है, क्या हो जाएंगे, एक तरीके से हम कहें, तो मर्ज हो जाएंगे, ossification हो जाएगा, option में 1 month after the birth, 2 month after the birth, sorry 6 month after the birth, 13 month after the birth, 25 month after the birth, तो यहां पर, जो fontanelle है, क्या है fontanelle, इनका ossification होगा, तो यदि initially सबसे पहले, जो ossification होता है, वो होता है, posterior fontanelle का, इसका, posterior fontanelle का, और बाद में होता है anterior का, anterior का होता है, 18 month after the age, 18 month after the age में क्या होगा, यहां पर, anterior fontanelle है, close होगा, anterior fontanelle का नाम है, ब्रेगमा जो की लार्ज रहेंगे posterior fontanel का दूसरा नाम लेम्डा जो की small shape में रहेंगे और जो anterior है anterior fontanel ब्रेगमा है डेड़ साल की age में आप फिर अमठारा महीने कह सकते हैं इस age में क्या हो जाते हैं इनका ossification हो जाएगा फिर यहाँ पर बात आती है कि जो इहाँ पर ossification के अलावा आपको exam में आता है कि कौन से sutures रहेंगे तो इहाँ पर anterior fontanel ब्रेगमा चार sutures connect होंगे posterior में तीन next है इहाँ पर during intrauterine life neural tube is closed completely तो intrauterine life में neural tube है जो कब close हो जाते हैं on very first day on 5th day by 11th day या फिर वाइ 4th to 5th day तो कहा जाता है कि conceive करने से लेके ही या फिर conceive करने के पहले से ही folic acid की tablet ली जाने start कर जाती हैं क्यों क्योंकि neural tube defects हैं बच सके बेडी को prevent कर सके तो यहाँ पर जब बेबी को prevent करना है NTD से तो जो वही neural tube है कब close हो जाती है लाइफ में तो यह हो जाती है 4th to 5th day में कब 4th to 5th day में क्या हो जाती है close हो जाएगी next one है आपर recommended disinfecting specific to killing to coronavirus तो coronavirus को kill करने के लिए कोन सा disinfectant है जो की use किया जाएगा option में carbolic acid, lizol, finoyl after sodium hypochloride तो जो mostly disinfectant है वो है HIV के जो linen हो जाए या फिर 8% के कपड़े हो जाए या फिर coronavirus वाले तो क्या होगा sodium hypochloride next one है आपर visual equity reads adult equity by the age of तो जो visual equity है जो adult equity तक है जो किस साल में हो जाएगी 7, 9, 5 या फिर 3 में बच्चे की जो vision equity है visual equity वो adult में कब तक पहुँच जाएगी 7 में at the age of 7 normal visual equity होती है यहाँ पर 20 यहाँ पर snarlon chart से visual equity को check किया जाता है 1 by 16 degree जो क्या है normal vision है और perfect vision माना जाता है 1 by 100 degree तक लेकिन यदि जो आपको बात आती है exam में question दिया जा सकता है कि snarlon chart को आप कितने दूर खड़े होके read out करेंगे तो snarlon chart को read किया जाता है 20 feet तक आप से और snarlon chart के बीच कर गेप पे कितना होना चाहिए 20 feet का है जो होना चाहिए और फिर उसको यहां पर read out किया जाता है next one है यहां पर the antenatal diagnosis of all of the following condition is feasible except तो सभी case में यदि antenatal diagnosis हो जाता है तो feasible है किसी एक को छोड़ कर Huntington core या down syndrome, severe combined immunodeficiency syndrome एपर N incephaly antenatal diagnosis का मतलब है कि जब बच्चा uterus में ही है उस time पर हम test के throw क्या कर सकते confirm कर सकते हैं कि बच्चे को यह decision किसी एक को छोड़ कर Huntington core या down syndrome, N incephaly सभी चीज़ें जो starting में I think fourth और fifth month में जो zonography होती है जिसको हम क्या कहते है organ proper बने हैं या नहीं सभी तरीके की जो fifth month में scanning होती है उसमें आप इन चीज़ों को diagnose कर सकते हैं syndrome होगा Huntington core या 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 नहीं से पहली होगा तो यह Doppler test होगा उसमें फता चल जाता है लेकिन severe combined immunodeficiency को आप find out नहीं कर सकते हैं anti-natal diagnosis में यह आपको after the delivery baby में है या नहीं तभी आप इसको find out कर पाएंगे next बने हैं आपर highest incidence of marasmus is seen in which तो marasmus के सबसे ज़्यादा case है किस तरीके के बच्चों में देखने को मिलेगे new one baby में infancy period में school going children में आप ने toddler group में तो marasmus सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है infancy period में किस में infancy period में जिनकी age एक साल से कम होती है तोडला रेज ग्रोप में सबसे ज़्यादा जो marasmus देखने को मिलेगा एक साल से कम हैज के बच्चों में इसको infancy period कहेंगे को आसी ओर कर देखने को मिलेगा जिन बच्चों की एक से तीन साल तक हो next यहाँ पर new natal mortality rate is calculated by estimating the number newborn death within how many days new natal mortality rate में जो newborn baby की death consider की जाती है तो कितने दिनों तक की की जाती है 24 hour की, 28 दिन की, 1 week की यह पर 1 year की तो जो new natal mortality में consider किया जाता है कि बच्चे की age कितने दिन तक की हो गई हो 28 दिन की, कितने 28 days तक हो गई हो तो अब new natal mortality है जो यहाँ पर calculate की जाएगी और infant mortality पूछा जाता है तो 1 year कितना 1 year of age पर 1000 live birth in the same year सबसे जादा infant mortality rate है at present India में मध्य प्रदेश की कहां की? मध्य प्रदेश की next one है आपर इसका answer आप लो comment box में देना जो next class होगी उसमें इसका answer आपको बताया जाएगा question है आपर which among the following is not a common symptom of tuberculosis तो TB का कौन सा symptom नहीं है cup for 3 weeks or more fever especially at night weight gain after loss of appetite कौन सा sign है जो TB का नहीं है आपको आज की class अच्छी लग दो तो like करके अपने friends में जरूर share करना और जो भी लोग Northside Times के paper लेना चाहते हैं CSO के paper लेना चाहते हैं आप direct मेरे WhatsApp नबर पर contact कर सकते हैं Thank you for watching us Bye-bye, good night